आज मैं आपको बताऊँगा Facebook में password को कैसे चीन करना है आप अपने Facebook application को open कर लिजी और क्या करिए कि जो right की तरफ एक option आ रहा है तीन लाइने बनी है उस पे जाके एक बार किलिक करें आप देख पार इसमें बहुत सारे option आ रहे हैं लाइन का उस पे जाके एक बार simply क्लिक कर देना इसके बाद आप देख पा रहे हैं एक अपसान आ रहा है चैंज पासवर्ड का simply इसमें क्लिक कर देना है जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे इसमें तीन आपसान आ रहे हैं current password, new password और retype new password का सबसे पहले आप क्या करीए जो आपके current password है इसमें type करना है मैंने अभी अपना current password इसमें type करती है इसके बाद आप new password जो बनाना चाहा रहे हैं इसके बाद एक पासवर्ड वही दुबारा type कर देना जो नया password इस सिक पता चले हैं दोनों passways सह मैं गलत ना हो दोस्तो इतना कुछ करने के बार नीची एक आपसान आ रहा है, Save Changes के आपसान पर जाके आप क्लिक कर देना, दोस्तो इसमें दो आपसान आ रहे हैं नीचीक तरफ, Review Other Device और नीची एक आपसान आ रहा है, Review वाले में आप क्लिक करेंगे ति यह बताएगा कि आपका यह पहले से किस-किस डिवाज पर लॉग इन है, और आपका अगर इसी डिवाज पर लॉग इन रहना है, तो इसके बाद आप क्या करिए, इस्टे लॉग इन वाले अपसान पर एक बार क्लिक कर देना है, मैंने अभी इसमें क्लिक कर रखा है, और इसी पर continue करने वाला हूँ, और continue के option पर क्लिक कर देता हूँ, जैसे ही आप continue के option पर क्लिक करते हैं, आपके पुरानी जो functions दिख रहे थे, features थे वो भी सब आ गये हैं, इसके बाद आपके करिए simplis में back कर दीजिए, दोस्तों ये इस तरीखे से आप अपने Facebook ID का password चेंज कर सकते हैं, पुराना और मैं कहूंगा कि आपको हमेज़ा password चेंज करते ना चाहिए हर 2-3 महिने में, जिससे कि आपका account secure रहे हैं, दोस्तों आपको बहुत सारी settings है, अगर आपको किज़े एक खास setting के बारे में पूछना है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं, आसा करते हम कि आपको वीडियो पसंद आए, अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को सेर करिए, चैनल को सब्सक्राब करिए, notification bell को दबा लीजिए, जिससे के अगरा वीडियो डालूँ, आपको मिल जाए, knowledgeable वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को देखते रहे, मिलेंगे नेकर वीडियो के साथ धन्यवाद,